Saharanpur में सपा और बसपा रालोद गठबंधन की पहली संयुक्त रैली हुई। करीब 25 साल बाद सपा और बसपा अध्यक्षों ने एक साथ एक मंच से रैली को संबोधित किया। महागठबंधन की इस रैली में बसपा प्रमुख मायावती, सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव और रालोद के अजीत चौधरी ने रैली को संबोधित कर बीजेपी सरकार पर जमकर निशाना साधा। गठबंधन की इस संयुक्त रैली में दलित नेता और भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद के पोस्टर से नजर आए। बड़ी संख्या में भीम आर्मी के समर्थक चंद्रशेखर आजाद की तस्वीर के बड़े बड़े पोस्टर्स के साथ रैली में पहुंचे थे। आपको बता दें कि बसपा सुप्रीमो मायावती चंद्रशेखर आजाद को पसंद नहीं करती हैं और उन्होंने चंद्रशेखर को भाजपा का एजेंट बताते हुए उन्हें B टीम करार दिया था। हालांकि मायावती के इन आरोपों से परे चंद्रशेखर खुद पीएम मोदी के खिलाफ वाराणसी से चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए Saharanpur से रामकुमार पुंडीर की रिपोर्ट।